अस्सलाम उलेकुम मैं हूँ जुवेरिया आज आपके सामने एक नई रिसीपी लेकर हाजिर हुई हूँ तो आज हम बनाने वाले हैं विज मसाला मैगी बहुत कम वक्त में बनने वाला ब्रेकफॉस्ट सभी का फैवरेट ब्रेकफॉस्ट है ये तो चलिए बनाते हैं तो सबसे पहले आईल हीट होने के बाद दो स्लाइस आनियन के प्राइब करेंगे मेडियम टू हाई फ्लेम में इसके बाद ग्रीन चिली मैंने यहां पर पीसस करके इसमें डाल दिया है अब हम गैस का फ्लेम मेडियम कर लेंगे बस दो-तीन मिनिट के लिए हम इसको फ्राइ करना है इसके बाद ऐड़ करेंगे हमारे विजटेबल्स जो के मैंने केरेट कूछ चॉप कर लिया है और ग्रीन बीन्स थोड़े से और फ्रेंच बीन्स कूछ मैंने बारी तराश लिया है इसको भी इसमें आड़ करके मिक्स कर थोड़ी देर फ्राइब करेंगे, हम इसको ज्यादा कूप नहीं करेंगे, बस धीमी आंच में इसको कुछ सेकेंड के लिए कूप करना है, तो इसके बाद एड़ करेंगे टोमैटो स्लाइस, मैंने यहां पे दो टोमैटो कूप बॉरीक स्लाइस में काट लिया है, इसमें मैगी मसाला और थोड़ा सा हल्दी पौडर और नमक टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि हमारे मसाले में भी नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा नमक एड़ करके मिक्स कर लेंगे, अगर आप रेट चिली का इस्तिमाल करना चाहते हैं, स्पैसी ज्यादा पसंद है, रेट चिली का के लिए ढख कर इसको करेंगे, हमको ज्यादा पानी नहीं एड़ करना है, क्योंकि हमारे नूडल्स बहुत ही ज्यादा कुख हो जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, हमारे वेजिटेबल्स अच्छे से कुख हो गए हैं, अब इसमें एड़ करेंगे हमारे मैगी नूडल्स आप यहाँ पर सॉल्ट टेस्ट कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम मेडियम रख लिया है, सारे मैगी नूडल्स को इसमें आट कर देंगे, सुबो के नाश्ते में सभी लोग सिम्पल पसंद करते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर आपको एक सिम्पल प्रेक् चिली का इस्तिमाल कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे बच्चों के लिए बनाई है, क्यूंके ग्रिन चिली भी बहुत ही स्पाइसी होती है, तो अब देख सकते हैं, हमारी मैगी नूडल्स बन के तयार हो गए हैं, पानी अच्छे से सूख चुका है, अब हम सफ कर सकते हैं, गैस क की फैवरेट ब्रिकफास्ट है, मुझे उमीद है यह छोटी सी रेसीपी आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी, पसंद आई है तो प्लीस लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, मिलती हुए एक नई रेसीपी लेकर, तब तक के लिए, टेक केर, Allah Hafiz